हेलो एवरीवन, और इस वीडियो में बात करेंगे हम फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग प्रॉपर्टी के बारे में। इससे पहले हमने लीनियरिटी और टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी पढ़ ली थी और फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, उसके साथ एक एग्जांपल भी करेंगे। तो फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग प्रॉपर्टी क्या कहती है DTFT की? अगर कोई एक्स ऑफ एन सिग्नल है, डिस्क्रीट सिग्नल है, उसका DTFT अगर हम लें और वो आए एक्स ऑफ ई की पावर जे ओमेगा, देन क्या कहता है ये, अगर मैं फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग का मतलब क्या है, इसमें फ्रीक्वेंसी की मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, ई की power j omega naught n से मल्टीप्लाई कर दूं एक्स ऑफ एन में, तो क्या DTFT पे क्या फर्क पड़ेगा, ये प्रॉपर्टी वो बताती है। तो क्या करना है फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग में, ध्यान से देखना, ई की पावर का एक टर्म होगा जिसमें जे ओमेगा नोट यानी फ्रीक्वेंसी जो होगी क्या होगी, कांस्टेंट होगी, उसकी मल्टीप्लाई करें तो यहाँ पे क्या फर्क आएगा, वही फ्रीक्वेंसी से यहाँ पे क्या हो जाएगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएगी ओमेगा माइनस ओमेगा नोट। यहाँ पे ओमेगा नोट आ रहा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओमेगा माइनस ओमेगा नोट। ठीक है, अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस है। अगर यहाँ पे ये का ऐसे हो minus j omega naught n, तब क्या होगा, इस बार क्या हो जाएगा, वहां पे प्लस हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सी टी एफ टी वाली प्रॉपर्टी की तरह, लाप्लास की तरह। ठीक है, सी टी एफ टी में यही करते थे। ठीक है, अगर नेगेटिव है पॉजिटिव हो जाएगा, वहां पे बस ई की ये एक्स ऑफ ई नहीं होता था, वहां पे ओमेगा होता था, केवल ओमेगा माइनस ओमेगा नोट करते थे, यहाँ पे वही कर, काम कर रहे हैं, काम बिल्कुल एक सेम ही रहेगा, बस ये याद रखना कि इसके ट्रांसफॉर्मेशन में क्या था। तो इसी का यूज करते हुए अब हम साइन ओमेगा नोट एन का DFT फाइंड करेंगे फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग प्रॉपर्टी का यूज करके। देखो बहुत ही आसान तरीके से हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हमें पता है साइन ओमेगा नोट एन का जो, अगर मैं इसको आइलर फॉर्म में लिखता हूं तो यूलर फॉर्म में इसको कैसे लिख सकता हूं, ई की पावर जे, जो भी साइन के अंदर लिखा होता है उसको ऊपर लिख देते हैं ओ, ओ, जे के बाद omega naught n minus e की पावर इस बार माइनस में आ जाएगा। ठीक है, इसी चीज को चाहे अलग अलग करके लिख लो। चलो पेज को मैं ऊपर कर देता हूँ, इसी चीज को मैं क्या करता हूँ, डिस्ट्रीब्यूट करके लिख देता हूँ दोनों टर्मों के साथ अलग अलग। वन अपॉइंट टू जे, इसको मैंने बाहर किया, ई की power j omega naught n minus e की power minus j omega naught n, इतना रख लिए। ठीक है, अब देखो आगे क्या करेंगे। हमें पता है जो वन है, वन का DTFT जो होता है वो कितना होता है, याद करो मैंने वीडियो में करवाया था, k equals to minus infinity to plus infinity, इसलिए तो प्रूव करवाया था वो वहां पर कि इसको मैं आगे यूज कर चुका हूँ, two pi del omega minus two pi के, ठीक है, याद होगा सबको, नहीं है याद तो एक बार दिखा देता हूँ कहाँ पे कराया था। ये रहा DTFT of वन निकाल निकाला था, इसका फॉर्मूला क्या आया था, यहाँ पे ध्यान से देखो नीचे, वन का DTFT क्या आया था, k equals to minus infinity infinity two pi k delta omega minus two pi k, ठीक है, इसका जो इंटरवल था वन था। मैंने जनरल फॉर्मूला निकाल के दिखाया था, अगर वन के अलावा कुछ और हो अगले वीडियो में। फिलहाल तो बढ़ते हैं मेन क्वेश्चन की तरफ जो यहाँ पे हम थे, ठीक है। तो यहाँ तक ये आ गया। अब फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग प्रॉपर्टी क्या कहती है, अगर मैं e की पावर जे ओमेगा नोट के m मल्टीप्लाई करता हूँ तो दूसरी साइड में क्या होता है, ओमेगा को मैं ओमेगा माइनस ओमेगा नोट से रिप्लेस कर दूंगा। यही काम मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। देखो पहले मैं इस वाले टर्म को बनाने वाला हूँ, तो दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ पे इसकी अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा इसमें जे ओमेगा नोट एन में एक्स ऑफ एन के साथ, एक्स ऑफ एन मेरा वन है, तो इधर क्या फर्क आएगा, ओमेगा को मैं किससे रिप्लेस कर दूंगा, बाय टाइम शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, जहां पे ओमेगा आ रहा होगा जहां पे भी वहां वहां पे लिखूंगा ओमेगा माइनस ओमेगा नोट। ये कहती है time shifting property, k equals to minus infinity to plus infinity two pi delta, जहां जहां पे ओमेगा वहां पे लिख दो ओमेगा माइनस ओमेगा नोट, एक ही जगह था यहाँ पे, ठीक है। तो इसको किससे रिप्लेस कर देंगे, ओमेगा माइनस ओमेगा नोट। इस तरह से सेकंड जो चीज है वो क्या है, e की power minus j omega naught n. इस बार माइनस वाले से मल्टीप्लाई करेंगे इसी में वन में, अगर मैं माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस वाले से मल्टीप्लाई करता हूं तब क्या आएगा, इस बार नेगेटिव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या आ जाएगा उधर, ओमेगा को मैं ओमेगा प्लस ओमेगा नोट से रिप्लेस कर दूंगा by frequency shifting property, two pi delta omega plus omega naught हो जाएगा ये इस बार, ठीक है। तो मैंने e की power j omega naught minus e की पावर माइनस जे ओमेगा नोट का DTFT जो फाइंड किया वो कितना हो जाएगा, इन दोनों को मैं क्या कर दूंगा, सब्ट्रैक्ट करके लिख दूंगा, वही मेरा DTFT बन जाएगा। तो इसका पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, तो e की power j omega naught n minus e की power minus j omega naught n का जो DTFT आ गया वो कितना आ गया, पहले वाले में दूसरे को सब्ट्रैक्ट कर देंगे यहाँ पे भी, k equals to minus infinity to plus infinity two pi delta omega minus omega naught minus two pi के।
K equals to minus infinity to infinity two pi delta omega plus omega naught minus two pi k. यहाँ तक बात समझ आई सबको। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा टर्म और दिख रहा है वन अपॉइंट टू जे का, तो मैं क्या कर दूंगा, बाय लीनियरिटी प्रॉपर्टी हम क्या कर देते थे, जो भी कांस्टेंट होता था और उसमें दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देते थे। तो वन अपॉइंट टू जे से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करो तो ये कितना बन जाएगा, वन अपॉन टू जे ई की पावर छः omega naught n minus e की power minus j omega naught n, इधर भी आ जाएगा one upon two j in bracket k equals to minus infinity to plus infinity two pi delta omega minus omega naught minus two pi k two pi delta omega plus omega naught minus two pi k. ठीक है, यहाँ तक बात समझ आई। तो यहाँ से देखो दोनों जगह समीशन आ रहा, समीशन के अगर लिमिट सेम हो, जैसे इंटीग्रेशन होता लिमिट सेम होती है तो फंक्शन को हम क्या कर देते हैं, मतलब इंटीग्रेशन क्या लेते हैं एक साथ बाहर ले लेते हैं। इस तरह से यहाँ पे दोनों की लिमिट सेम है और सेम वेरिएबल पर डिपेंड कर रहा है के पे, तो क्या कर दूंगा मैं इसको बाहर लिख लूंगा। ठीक है, टू पाई तो कांस्टेंट है, उसको तो मैं बाहर लिख ही सकता हूँ, तो उसको तो टोटल बाहर ले आओ। तो ये जो बन गया लेफ्ट हैंड साइड में, पहले ये क्या बन गया बताओ मुझे, ये जो बन गया ई की power j omega naught minus e की power minus j omega naught upon two j, किसका फॉर्मूला था ये, साइन ओमेगा नॉट एन का। यहाँ पे सॉरी मुझे DTFT लिखना था बीच में, क्या लिखना था, इक्वल नहीं, क्या लिखना, DTFT, सो करेक्ट कर लेना। तो ये तो लेफ्ट हैंड साइड में बन जाएगा sine omega naught n, right, इसका DTFT मैं टू पाई दोनों जगह आ रहा तो दोनों जगह से बाहर निकाल दिया अपॉन टू जे, तो अंदर, और ये भी क्या आ रहा समीशन दो सब जगह आ रहा, तो इसको भी मैं बाहर निकाल लेता हूँ, k equals to minus infinity to infinity, और एक ही बार मैं लिख देता हूँ delta omega minus omega naught minus two pi k minus delta omega plus omega naught minus two pi. यहाँ तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो हमारा यहाँ पे क्या बचा, Sine omega naught n का जो DTFT है वो कितना आ जाएगा, pi upon J summation k equals to minus infinity to plus infinity delta omega minus omega naught minus 2 pi k delta omega plus omega naught minus 2 pi k। तो ये याद रखना, ठीक है। फॉर्मूला याद आए, अगर भूल भी जाओ तो एक सेकंड में फ्रीक्वेंसी शिफ्टिंग प्रॉपर्टी से दोबारा से एक सेकंड में प्रूफ करके देख लेना, ठीक है, याद हो जाएगा। वैसे याद हो जाना चाहिए। देखो मैं याद करने का तरीका बताता हूँ क्या इसमें क्या सिमिलरिटी है। जो हमने सी टी एफ टी का पढ़ा था बिल्कुल कुछ कुछ ऐसा ही है। देखो यहाँ पे पाई अपॉन जे का टर्म वहां पे भी था, यहाँ पे भी आया, ठीक है। वहां पे साइन ओमेगा नॉट टी था कंटिन्यूस के लिए, यहाँ पे हम डिस्क्रीट के लिए कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे क्या चेंज आ जाएगा, एक तो डिस्क्रीट की वजह से क्योंकि ये टू पाई के बाद अपने आप को रिपीट करने वाला, तो इसलिए क्या आ गया, एक समीशन आ गया यहाँ पे और टू पाई आ गया दोनों जगह, ठीक है। अगर ये वाली दोनों इन वाली चीजों को मैं हटा दूं और यहाँ पे एन की जगह टी रख दूं तो ये बिल्कुल कंटिन्यूस टाइम वाला ही फॉर्मूला बन जाएगा। तो हमेशा याद रखना है जो कंटिन्यूस का होता है, नहीं समझ लो जब डिस्क्रीट में जाएंगे तो क्या कर देंगे, एक समीशन ऐड कर देंगे, और क्योंकि हमें टू पाई से उसको पीरियोडिक भी रखना है तो या तो टू पाई के ऐड कर दो या सब्ट्रैक्ट कर दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। डिफरेंट बुक में डिफरेंट रिप्रेजेंटेशन देता है, कहीं पर प्लस टू पाई के रहेगा, कहीं पर माइनस टू पाई के, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दोनों का माइनस टू पाई के करो या टू पाई के करो, जो तुम फ्रीक्वेंसी जो स्पेक्ट्रम बनाओगे वो दोनों तरफ बनेगा। एक बार जब के की वैल्यू माइनस से लोगे तो वही तुम्हारी बुक में क्या होगा, वो के की प्लस की वैल्यू के लिए चलेगा, उधर नेगेटिव के लिए चलेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो फिलहाल याद रखना ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको फॉर्मूले हम याद यूज करेंगे, ठीक है। मैंने याद करने का तरीका बता दिया, एक समीशन आ जाएगा, एक टू पाई के का टर्म आ जाएगा उसमें, बाकी का जो सी टी एफ टी वाला फॉर्मूला था बिल्कुल उसी की तरह रखना है डिस्क्रीट को भी। आई होप आप लोगों को ये समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो एक, फिलहाल तो मैं तुम्हें देता हूँ एक होमवर्क। मैंने तो साइन ओमेगा नोट एन का निकाला, तो आप निकालेंगे किसका, cos omega naught n, cos omega naught n का DTFT निकालेंगे सब, ठीक है। क्या होगा और सभी कमेंट करेंगे इस वाले फॉर्मूले में बस कहाँ पे चेंज होगा ये बताएंगे बस, ठीक है। मैं बता दूंगा, जिसने बता दिया कि इस वाले फॉर्मूले में कहाँ पे चेंज आएगा नहीं समझ लो, मैं समझ लूंगा उसने करेक्ट लिया। अगर देखो करना तो तुम्हें पड़ेगा कोस वाले का, कोस का मैं एक बार बता देता हूँ, इसका यूलर फॉर्म जो होता है वो क्या होता है, वो होता है ई की power j J omega naught n plus e की power minus j omega naught n upon two, ठीक है। इसका तो बहुत आसान दिख रहा होगा। तो यहाँ पे जो माइनस बीच में एक तो वो बीच का माइनस गया, यहाँ पे जो जे आ रहा तो इसका मतलब जे नहीं आएगा, केवल बाहर पाई रह जाएगा। तो मैंने देखो आंसर भी बता दिया डायरेक्ट, ऐसे पाई का टर्म ये प्लस, बाकी का आंसर अंदर वाली चीजें सेम रहेंगी, ठीक है। ये समझ लो इसमें बस जे कट जाएगा और यहाँ पे प्लस आ जाएगा कोस के में। तो सब डिराइव करेंगे, ठीक है। सबको क्या करना है, ये डिराइव करना है। एक बार जब ड्राइव हो जाए फॉर्मूला तो कमेंट करके यस लिखेंगे कि मैंने ड्राइव कर लिया, जो आंसर मैं यहाँ पे आंसर दिख रहा था वही आंसर मेरा आया, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ। नेक्स्ट प्रॉपर्टी पे बात करने वाले हैं हम, अच्छी वाली प्रॉपर्टी। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।